Acharya Chandra Kishore Parashar जी हमारे बीच हैं। आप Bihar से हैं। Antarashtriya Sanatan Hindu Vahini के आप संस्थापक हैं। इस वाहिनी के माध्यम से संगठन तथा Hindu धर्म पर हो रहे आघातों को रोकने का कार्य आप कर रहे हैं। मुजफ्फरपुर में सभी हिंदुओं का संगठन हो, इसके लिए आपने भारतीय सांस्कृतिक संगठन समिति के नाम से समन्वय समिति का आरंभ किया है और हर महीने इसकी बैठक लेकर कार्य की दिशा निश्चित करते हैं। जैसे कि अवैध बूचड़खाने हैं, उनको बंद कराना, कॉन्वेंट स्कूलों में जो Hindu त्योहारों का विरोध होता है उसके बारे में संवैधानिक मार्ग से आंदोलन करना, ऐसे सब कार्य आप कर रहे हैं। मैं Acharya Chandra Kishore Parashar जी से अनुरोध करती हूँ कि वे मुजफ्फरपुर में आपने जो संघर्ष किया है उसके विषय में अनुभव कथन बताएं।
आर्य सनातन वैदिक Hindu धर्म की, सनातन वैदिक Hindu धर्म की जय। श्री राम।
भारत माता की। अच्छा, आप सभी एक हाथ उठाते हैं। आ, आप सौ प्रतिशत हिंदुस्तानी हैं, भारतीय हैं और सौ प्रतिशत Hindu भी हैं, तो सौ प्लस सौ दो सौ हुआ ना। तो एक हाथ एक सौ का प्रतीक है, दूसरा हाथ दूसरे सौ का प्रतीक है। इसलिए जब भारत माता की जय बोलेंगे तो Hindu का हाथ भी उठना चाहिए और भारतीयता का हाथ भी उठना चाहिए। बोला भारत माता की, माता की, माता की, वंदे वंदे। जगत नियंता जगदीश्वर के चरणों में मैं अपना प्रणाम अर्पित करता हूँ। पूज्य गुरुदेव के चरणों में अपना विनम्र प्रणाम निवेदित करता हूँ। यहाँ उपस्थित संत समाज के चरणों में भी अपना प्रणाम समर्पित करता हूँ। व्यासपीठ पर बैठे सभी विद्वान वक्ताओं के प्रति अपना प्रणाम निवेदित करता हूँ। और इस सभागार में ऊपर और नीचे आप पिछले एक सप्ताह से बैठे हुए यहाँ सक्रियतापूर्वक जो एक विशेष लक्ष्य को लेकर हमें आगे बढ़ना है, सिद्धि प्राप्त करना है, उसके संकल्प को लेकर जो हम सभी बैठे हैं, आप सबों को भी प्रणाम निवेदित करता हूँ। और HinduRashtra के निर्माण के लिए ये जो हम लोग होमवर्क कर रहे हैं अभी, ये बड़ा कठिन है, लेकिन बहुत सहज भी है, बहुत सरल भी है। ये उतना ही कठिन है जैसे पतझड़ के महीने में बहारों को लाना है, जैसे इस धरती पर आकाश के सितारों को लाना है, मगर सहज इसलिए है कि हमें नेतृत्व, मार्गदर्शन एक ऐसे महान गुरु का मिल रहा है, एक ऐसे महान संत का मिल रहा है, एक ऐसे महान ईश्वर और भगवान का मिल रहा है जो हमारे, हमें हर प्रकार की आध्यात्मिक शक्ति हो, मानसिक शक्ति हो, शारीरिक शक्ति हो। मैं इसलिए कह रहा हूँ कि मैं एक दिन लेट से आया, पाँच दिनों के बाद मुझे लगा कि मेरी ऊर्जा जितनी मैं लेकर आया था वो पाँच गुना बढ़ गया। और जब मैं उस दिन जब मैं उस दिन पूज्य गुरुदेव से मिला तो मुझे लगा कि ये तो टेन टाइम्स हो गया। तो ऊर्जा का जो ये गुणात्मक विकास है, इसको मैंने भी महसूस किया है और आप सबों ने भी महसूस किया है। इसलिए मुझे अगर कहना हो कि HinduRashtra कैसे बनेगा, इसकी कठिनाइयाँ क्या है, ये मेरा विषय नहीं है, मगर जो मैंने छः दिनों में अनुभव किया है वो चार पंक्तियों में काव्यात्मक रूप में रखकर अपने मूल विषय पर आता हूँ कि धरती पे सितारों की, धरती पे सितारों की कथा लिखनी है, धरती पे सितारों की कथा लिखनी है, पतझड़ में बहारों की कथा लिखनी है। धरती पे सितारों की कथा लिखनी है, पतझड़ में बहारों की कथा लिखनी है, हिंदुत्व की कलम से हर दिल पर, हिंदुत्व की कलम से हर दिल पर HinduRashtra के इरादों की कथा लिखनी है, HinduRashtra के इरादों की कथा लिखनी है। ये यही हमारा होमवर्क यहाँ से लेके जाना है। मित्रों, मैं भारत और नेपाल के उस सीमावर्ती, उस बॉर्डर क्षेत्र से आता हूँ जिसको मिथिलांचल कहा जाता है। माँ सीता की जन्मभूमि है और इस पर मुझे गर्व भी है। मगर जब कोई पूछता है कि आपका ज़िला का नाम क्या है, आपके ज़िला के मुख्यालय का नाम क्या है, तो मैं बहुत ही मुरझाए हुए मन से कहता हूँ कि ये तो एक परकीय, एक विदेशी, एक आक्रांता के नाम है, मुजफ्फरपुर। और जब मैं विद्यार्थी था, विद्यार्थी परिषद का कार्यकर्ता भी था विश्वविद्यालय की राजनीति में, तभी से मुझे खटकता था। ये सन उन्नीस सौ अस्सी की बात है कि मैंने इस बात को कि ये जो हमारे शहर का नाम है, आ, इसको परिवर्तित होना चाहिए, अपने मित्रों को बताना शुरू किया और कुछ हिंदुत्ववादी विचारधारा के मित्रों को बताया, कुछ संगठन के मित्रों को बताया। एक दिन ये विचार हुआ कि हम सभी बैठते हैं और इस पर विचार करते हैं, और ये जो मेरे मन में एक छोटी सी दबी हुई भावना थी, इसी पर हम लोगों ने एक गोष्ठी की और तय हुआ कि मुजफ्फरपुर को अब हम लोग मुजफ्फरपुर नहीं कहेंगे, चूँकि ये अकबर का जो तहसीलदार था मुजफ्फर खां, जो यहाँ एक गांव था वहाँ अपनी तहसील बनाने आया था, उसने अपने नाम पर रखा, इसको बदलकर और मोदफलपुर कहेंगे। और उसके पीछे का तर्क वितर्क विमर्श विचार ये था कि मुजफ्फरपुर कई कारणों से जाना जाता है, जिसमें एक महत्वपूर्ण कारण तो यह है कि जब अठारह सौ सत्तावन का जो जिसे वामपंथियों ने सिपाही विद्रोह कहा और हम लोगों ने स्वाधीनता के संग्राम की नई ऊर्जा का प्रक्षेपण कहा, मंगल पांडे जी के नेतृत्व में जो हो रहा था, वो किसी कारण से सुसुप्त हो गया और लंबे समय तक लगने लगा कि अब भारत के लोग आज़ादी के लिए, स्वाधीनता के लिए कोई लड़ाई नहीं करेंगे। तभी मुजफ्फरपुर की धरती पर दो नौजवान खड़े हो गए, एक का नाम खुदीराम बोस और दूसरे का नाम प्रफुल्ल चंद चाकी था, और उन्होंने अंग्रेज कलेक्टर जो अत्याचारी था और अंग्रेज शासन, उसकी छाती पर पूरे देश में, पूरे स्वाधीनता संग्राम में, चाहे वो अठारह सौ सत्तावन के पहले का हो या बाद का हो, अंग्रेजों की छाती पर खुदीराम ने पहला बम का धमाका किया, इसलिए मुजफ्फरपुर जाना जाता है। और दूसरा ये कि मुजफ्फरपुर की लीची, विशेष रूप से शाही लीची, पूरी दुनिया में जानी जाती है और वो इसीलिए मुजफ्फरपुर को स्वीट सिटी भी कहा जाता है। तो इस प्रकार जो सामाजिक संगठनों को एक साथ, सांस्कृतिक संगठनों को एक साथ बैठाने का जो एक सिलसिला शुरू हुआ, वो सन उन्नीस सौ अस्सी, इक्यासी, बिरासी के आसपास शुद्धिकरण, मुजफ्फरपुर के नाम परिवर्तन का शुद्धिकरण और उसके पीछे का तर्क कि मुजफ्फरपुर का जो ये लीची है, जो मोदक की तरह दिखता है, लड्डू की तरह दिखता है, तो इसलिए इसका नाम मोदफल होना चाहिए, मोदफलपुरम होना चाहिए, और मोदफलपुर किया गया। और तब से हम लोगों ने कई बार वहाँ के स्थानीय प्रशासन को भी आ, लिख के दिया कि एक अधिसूचना जारी की जाए कि ये मुजफ्फरपुर शहर का नाम मोदफलपुर किया जाता है, मगर ऐसा अब तक संभव नहीं हुआ है। हम लोग लगे हुए हैं और हमें आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आ, जो 20-25 लोगों के साथ हम लोगों ने एक समन्वय समिति बनाया था, जो लगभग 40-45 वर्षों से काम कर रहा है, वो अपने आ, अपने नामाकरण जो शुद्ध किया, हम लोगों ने बाद में जाकर आर्य समाज मंदिर में करीब 200 लोगों को बुलाया और बाकायदा यज्ञ हवन करके मुजफ्फरपुर को हम लोगों ने संस्कारित करके मोदफलपुर बनाया। ये आ, वहाँ से ये सिलसिला शुरू होता है। मित्रों, आ, इस प्रकार हम देखते हैं कि चार दशकों से हम काम कर रहे हैं, हम लोग वहाँ पर विभिन्न संगठनों को समन्वित करके, और उसका फलाफल मिलता रहता है। विभिन्न क्षेत्रों में हम लोगों ने काम किया है, जैसा कि दीदी ने बताया भी कि गौरक्षा के लिए चार दशकों से काम चल रहा है। एक बहुत ही छोटा सा शहर है मुजफ्फरपुर, करीब पाँच सवा पाँच लाख की आबादी, उसमें पचास हज़ार गैर Hindu रहते हैं, मुस्लिम रहते हैं, और वहाँ पे लगभग डेढ़ सौ स्लाउटर हाउस हुआ करते थे। तो उन बद्धशालाओं को बंद करवाने के लिए हम लोगों ने बहुत प्रयास किया। और तो और जो क्रुएल्टी प्रिवेंशन सोसाइटी है सेंट्रल गवर्नमेंट का, उसको भी हम लोगों ने लिखा और उसने प्रयास भी किया। उन्होंने फिर एक सर्वे रिपोर्ट हमसे मांगा, उसको क्रॉस चेक करने के लिए उन्होंने एक दीदी को भेजा, एक अपने एम्प्लॉय एग्जीक्यूटिव को भेजा, और जब हम लोगों ने सारी चीज़ें उनको बताई, दिखलाई, तो उन्होंने एक्शन के लिए जब वहाँ के प्रशासन को, पुलिस को कहा हम लोगों के साथ जा कर के, तो वो तैयार नहीं हो रहे थे। वहाँ जिस क्षेत्र में ये सबसे ज़्यादा कटिंग होता है और जिसकी पैकिंग होती है, वहाँ पर छापामारी के लिए हम लोग कह रहे थे तो कोई सुनवाई नहीं होती थी। स्थानीय थाना के लोग कहते थे दिन में नहीं रात में करेंगे, और जब रात को जाते थे इतना सन्नाटा लगता था कि वो जो गाय के ऊपर वो तलवार चलाते हैं वो शायद हमें घेर ले, इतना भयावह स्थिति। और फिर भी पुलिस के लोग उनको छूना पसंद नहीं करते थे। वो उनके मन में कोई डर नहीं था, उनके मन में चूँकि हर महीने नहीं हर हफ्ता उनको एक मोटा सा लिफाफा मिलता था, इसलिए वो छूना नहीं चाहते थे। लेकिन उसमें सफलता मिली। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि वहाँ का जो इंडस्ट्रियल एरिया है, जो कसाई खानों से करीब 6-7 किलोमीटर दूर है, वहाँ पर कई ऐसे उद्योग को हम लोगों ने फाइंड आउट किया जो फूड प्रोसेसिंग के लिए जिन्होंने लाइसेंस ले रखा था, लेकिन उसके अंदर बीफ को पैक किया जाता था और देशी नहीं विदेशों में भी भेजा जाता था। और एक छापामारी जो रात में हम लोगों ने करवाई, जिसके लिए हम लोग को बड़ी मशक्क़त करनी पड़ी और केंद्रीय सरकार के विभागों का भी सहयोग मिला तब जाकर हुआ, उसमें एक रात में 500 टन गौमांस बरामद हुए। मैं 5 टन नहीं बोल रहा हूँ, मैं फिर से सुधार के कहता हूँ कि एक रात में 500 टन गौमांस बरामद किया गया। और इस प्रकार वहाँ का जो 150 स्लाउटर हाउस था वो बंद हुआ। लेकिन दुर्भाग्य है कि जनता आगे नहीं आती है, हम लोगों को केवल चलना पड़ता है। धीरे धीरे वो स्लाउटर हाउस खुलने लगे, एक तरफ का बंद करवाते हैं तो दूसरी तरफ खुलता है, दूसरे तरफ का बंद करवाते हैं तो एक तरफ खुलता है। कई बार तो आ, जो आ, तस्करी होती है पशुओं की, उसमें उल्टा केस झेलना पड़ता है कि हम पर डकैती का केस करना किया जाता है, 307 की धारा लगाई जाती है और क्या-क्या किया जाता है। जब भी कुछ हरकतें होती है तो 107 तो हम लोगों के लिए आम बात हो जाती है। इसी प्रकार हमारा जो समन्वय समिति है, जिसमें आ, हमारी जो Hindu Janjagruti Samiti है वो भी शामिल है। ऐसे 14-15 संगठन हैं हमारे, वो 4 दशकों से आ, घर वापसी का भी काम कर रही है। और केवल मुजफ्फरपुर या मुजफ्फरपुर ज़िला ही नहीं, आसपास के ज़िला में भी इस हमारे कार्य से इतनी ज़्यादा लोकप्रियता मिली है कि जिस प्रकार से हम लोग उनका शुद्धिकरण करवाते हैं, उनको शेल्टर देते हैं, उनको सुरक्षा देते हैं, उनको नौकरी देते हैं, उनको व्यवसाय देते हैं, आ, उसके कारण सीतामढ़ी और शिवहर वगैरह जो ज़िला है, सीमावर्ती ज़िला है, वहाँ से भी कभी-कभी फ़ोन आता है कि हमारे पास एक केस है, आ, Hindu लड़का है और मुस्लिम लड़की है, आप इसको ले जाइए। और फिर यहाँ लाकर शुद्धिकरण करना, फिर उनको किसी ऐसे शहर में भेजना जहाँ उनके परिवार के लोग या आतताई या मलेच्छ उनको छू न सके, फिर उनके जीवन यापन के लिए नौकरी या उद्योग या कुछ और व्यवस्था करना, ये सारा सिलसिला चलता रहता है। श्रावणी मेला मुजफ्फरपुर में जैसे आ, वैद्यनाथ धाम में मंदिर है, उसी प्रकार उत्तर भारत का सबसे बड़ा शिव मंदिर है। तो श्रावणी मेला में हम लोग हर साल शिविर लगाते हैं और करीब 200 हमारे कार्यकर्ता, ये समन्वय समिति की बात कहता हूँ, ये केवल हमारी जो Antarashtriya Sanatan Hindu Vahini है वो नहीं, समन्वय समिति जो भी काम हम करते हैं समन्वय बनाकर ही करते हैं। 200 कार्यकर्ता मंदिर से लेकर के और शिविर लगाना, उनको हॉस्पिटलिटी देना, उनको मेडिकल एड देना, उनको फूडिंग देना, सब कुछ जो कुछ भी आवश्यक होता है उनको हम देते हैं। और बिहार का सबसे बड़ा झोपड़पट्टी जो 2 किलोमीटर लंबा है, मेरे शहर में है, Muzaffarpur में है, और उसे भी हमने समन्वय समिति की ओर से एडॉप्ट किया। और उस बस्ती में शिक्षालय नहीं था, उस बस्ती में स्वास्थ्य की कोई व्यवस्था नहीं थी, सड़क नहीं, पानी नहीं, और ये सब उस काल में जिस काल में बिहार में जंगल राज एक कहा जाता था, राबड़ी जी और लालू जी का शासन था, और उस काल में वो सारी व्यवस्था हमने की। आ, समय समय पर समन्वय समिति आ, कुछ और भी कार्य करती है। एक कार्य को रेखांकित करके मैं अपनी वाणी को विराम दूंगा कि जिस प्रकार वामपंथियों का बौद्धिक जगत में आतंक है और वर्चस्व है, आज के शासनकाल में भी जब हम कहते हैं कि राम जी के भक्तों की सरकार दिल्ली में बैठी है, ऐसे में साहित्य का क्षेत्र बहुत ही अछूता नहीं है। और आ, हमारे Muzaffarpur में भी और बिहार में भी आ, जो वामपंथियों की का संगठन है प्रलेस और जलेस, उनका वर्चस्व, जो साहित्यकार उनके मंच उनकी सदस्यता नहीं लेता है, आ, उनको साहित्य में मंच नहीं दिया जाता, कोई प्रमोशन नहीं दिया जाता। तो हम लोगों ने जो हिंदी के बड़े कवि हुए, राष्ट्रकवि रामधारी सिंह दिनकर, आ, उनके नाम पर राष्ट्रकवि दिनकर अकादमी बनाया, और जो लोग भी मुशायरा करवाते थे उनके समानांतर हम लोगों ने कवि सम्मेलन का सिलसिला शुरू किया करीब 20 साल पहले, आ, जब दिनकर जी की शताब्दी थी, 2008 में दिनकर अकादमी की स्थापना की, और वो सिलसिला इतना आगे बढ़ा कि आज आ, 7 भाषाओं को लेकर प्रत्येक वर्ष हम तीन दिन तीन दिनों का तिरहुत साहित्योत्सव, तिरहुत लिटरेचर फेस्टिवल करवाते हैं, और जो लोग भी मुशायरा करवाते हैं उनके समानांतर हम करके नए कवियों को जगह देते हैं। और जो Hindu कवि अपने नाम के साथ तकिया कलाम में, उपनाम में आ, उर्दू नाम रखते हैं, जिसका सबसे बड़ा उदाहरण मनोज मुंतजिर है। हमारे शहर में एक बहुत बड़े शायर हुआ करते थे जिनका नाम था प्रहलाद नारायण खन्ना। उन्होंने बाद में अपना नाम खन्ना मुजफ्फरपुरी कर लिया, तो उनको हम लोगों ने बहिष्कृत किया, नि, नि, निष्कासित किया। हम अपने मंच पे इस तरह के लोगों को नहीं बुलाते हैं। और साथ ही जो राष्ट्रवादी विचारधारा की रचनाएं लिखते हैं, चाहे वो काव्य में हो या गद्य में हो, आ, उनको हम प्रमोट भी करते हैं, उनके संकलनों को भी छापते हैं। और इस क्रम में कुरुक्षेत्र में कवि एक संकलन का संपादन मैंने किया था, और उसमें अनेक राष्ट्रवादी जो विचारधारा के कवि थे जिनको कहीं अन्यत्र स्थान नहीं मिलता था, उनको हम यहाँ लाना चाहते थे। अंतिम बात ये कहना चाहूँगा कि अभी कुछ महीने पहले, 2 महीने भी नहीं बीते हैं, पिछले ही महीने आ, बागेश्वर धाम के बाबा पटना आए, पटना प्रशासन ने उनको जगह नहीं दिया। फिर बिहार के लोगों ने, बिहार बड़ा बदनाम जगह है, लेकिन बिहार के अच्छे चीज़ों को भी प्रकाश में लाना चाहिए, उसकी संख्या ज़्यादा है, बदनामी वाले मुद्दों की संख्या तो कम है। तो वहाँ के Hindu समाज ने आ, ये संकल्प लिया कि ये कार्यक्रम तो अब होगा। और नौबतपुर आप सभी टेलीविज़न पे देखे होंगे, वहाँ त्रेतपाली एक गांव है, आ, वहाँ त्रेतपाली मठ भी है। तो उन्होंने त्रेतपाली मठ ने कहा कि ये साढ़े चार बीघे के प्लॉट में हमारा मठ है, ये साढ़े चार बीघा आपको देते हैं। गांव के अन्य ज़मींदारों ने कहा कि मैं अपना खेत खाली करूंगा, जबकि हरी फसल लगी हुई थी, गेहूं तैयार होने वाला था और मकई तो अभी हरा ही था। और वहाँ के डेढ़ हज़ार एकड़ ज़मीन को वहाँ के किसानों ने अपनी हरी फसल को काट कर वहाँ समतल बनाया ट्रैक्टर से, वहाँ रोलर चलवाया और वो आए। और भारत में सबसे ज़्यादा भक्त उनको एक एक दिन में दस दस लाख लोग सुनने आते थे। उनको टेलीविज़न पे आकर मना करना पड़ा कि भक्तों आप अपना टिकट कैंसिल करवाइए, आना बंद कीजिए। और इस तरह का समा बधा। और फिर टेलीविज़न वाले थे, हम लोग सेवा में लगे हुए थे, हमारी समन्वय समिति भी वहाँ उपस्थित थी। शायद आपको विश्वास न हो कि हमारी जो ये चौदह पंद्रह संगठनों की समन्वय समिति है, उसमें कुछ और समितियों को हमने जोड़ा पटना में। और आप विश्वास करें कि एक करोड़ रुपए का कैश एंड काइंड का हम लोगों ने व्यवस्था करके वहाँ पर सब कुछ लगाया और आ, उस प्रवचन को हम लोगों ने सफल बनाया। और जब टेलीविज़न वालों ने पूछा ये सब आप क्यों करते हैं, ये तो ऐसा कह रहे हैं सरकार के लोग, हमने कहा कि वो सब भी तो Hindu हैं, हम पूरे Hindu हैं, वो आधे अधूरे Hindu हैं। उनसे पूछो कि जिस HinduRashtra के नाम पे तुमने इतना है कोहराम मचाया, उस उप मुख्यमंत्री से, उस मुख्यमंत्री से, उन, उस वन पर्यावरण मंत्री से पूछो कि जिस HinduRashtra के नाम पे तूने इतना है कोहराम मचाया, लगता है कि बाप तुम्हारा लंदन और ईरान से आया। जिस HinduRashtra के नाम पे तूने इतना है कोहराम मचाया, लगता है कि बाप तुम्हारा लंदन और ईरान से आया। अरे माँ की तार तार चूनर ने फिर तुमको ललकारा है, कहो गर्व से हम Hindu हैं, हिंदुस्तान हमारा है। हर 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 महादेव की Hindu सेना निकल पड़ी त्रेतपाली में। हर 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 महादेव की Hindu सेना निकल पड़ी, सर पर कफन बांध कर देखो बजरंगियों की फौज चली, गली गली में मात भवानी का उठा जयकारा है। कहो गर्व से हम Hindu हैं, हिंदुस्तान हिंदुस्तान हिंदुस्तान। बहुत धन्यवाद।